किलकारी अभियान के तहट दो से तीन प्रतिशत हीमोग्लोबीन वाली महिलाओं को इलाज कर ठीक किया जिला अस्पताल में हाई रिस्ट के दायरे में आने वाली गंगेब और जवा की महिलाओं का इलाज जाली खुन चढ़ाने से लेकर सोनोग्राफी तक की सुविदा उप्लाज जिला अस्पताल में आज चिनित हाई रिस्ट महिलाओं के लिए लगाया गया कैम किलकारी अभियान के तहट दो से तीन प्रतिसत हीमोग्लोबीन वाली महिलाओं को इलाज कर ठीक किया जिला अस्पताल जिला अस्पताल में इन महिलाओं के लिए किलकारी अभियान के तहट दो से तीन पर्जेंट हीमोग्लोबीन वाली महिला का भी इलाज हुआ जिला अस्पताल में आज चिन्नित हाई रिस महिलाओं के लिए जिला अस्पताल में लगाया गया कैम हाई रिस के 16 कारण बताये गए हैं इन सभी कारणों की जाच का समुचित इंतजाम किया जिला अस्पताल में महिलाओं को जिसकी चीज की भी जरुवत होगी फिर चाहेवा खून हो या फिर सोनोग्राफी हो या फिर कोई और जाँच ततकाल उपलब्द कराई जाएगी इसके लिए जिला अस्पाताल में बेट का इंतजाम भी कर लिया गया है बेट के पाल जरुवत की सारी चीजों को उपलब्द करा दिया गया है फिलहार डॉक्टर जुड़ गये हैं महिलाओं की जाँच पिछले दिनों रिवा के जिला अस्पाताल में 2-3% हीमोगलोवीन वाली महिला भी पहुची थी जिनका समचित तरीके से इलाज किया था जिला अस्पाताल ने अब वह सारी महिलाएं खत्रे से पाख रहे हैं यह अपने आप में जिला अस्पाताल की एक बड़ी उपलगी मानी जा सकती है हाई निस महिलाओं के लिए क्रमबत तरीके से सिविर लगाने का आदेश दिया था कलेक्टर रिवा मनोच पुष्ट में उसी के चलते रिवा के जिला अस्पाताल में आज गंगेव और जवा की महिलाओं की जाज प्रेक्रिया चल रही है इस बारे में हमने जिला अस्पाताल के सिविल सर्जन डाक्टर गुपता इस पूरे शिविर की मॉनिटरिंग कर रही हर पिता के साथ आशा बहन से भी बात की आप भी सुनिए उनका क्या कुछ कहना था रिवा जिले में जो हाई रिस्क गर्वती महिलाएं हैं इसके कई कारण हो सकते हैं नीमिया हो सकता है हाई बीपी हो सकता है और करीब 16 कारण होते हैं हाई रिसके तो उसमें जो हमारी आशा और नेरम ने ब्लॉक लेवल पर चिन्हित किया था जिन महिलाओं का एच भी छे ग्राम से कम है या जिनका बीपी कंटिनुस बढ़ रहा ह जिनको सोनोग्राफी की आवश्रकता है उन सभी चिन्हित महिलाओं को आज ब्लॉक जवा और गंगेव को की महिलाओं आज यहां पर आई हैं हमारे हाँ मानी कलेक्टर महदे की अध्यक्षिता में किलकारी अभियान का एक प्रारम हुआ था किलकारी अभियान के अलतरगत ह हमने हाई-डिस महिलाओं को चिन्हित किया था उसी के क्रम में ये कैंप आज से स्टार्ट हुए हैं जिसमें आज पहला दिन है जिसमें गंगेव और जवा की महिलाओं आई हैं जिनकी यहां जाच की जा रही है इस्तरी रोग दिशेशक्दियों द्वारा पैथोलोजी की जाचे हो रही हैं जिनको ब्लड ट्रांस्यूजन की आवश्रकता है जिनको यहां ब्लड चढ़ाया जाएगा और साथ में सोनोग्राफी भी यहां पर महिलाओं की की जाएगी और इसका करने का उदेश सब इतना है कि नौवे महीने जब महिला की डिलिवरी हो उस चाइन प को ब्लड ट्रांस्यूजन केंप हुआ ता चार सो अर्टिस जो हुए थे उसके बात से ही हमारे हां करीब करीब छे गर्वती माताएं बिभीन ब्लाकों से ऐसी आई हैं जिनका दो ग्राम तीन ग्राम हीमोग्रोविन था दो तीन वह ऐसी कंडिशन में थे कि उसकी सांस चल गई थी उनको सब को पांच शे को किसी को दो बाटल किसी को तीन बाटल दे करके उनका हमने हीमोग्रोविन च्छे के उपर ला लिया नक्साब एक बड़ा सवाल यहां पर यह पैदा होता है कि सरीर में कितने प्रचत हीमोग्रोविन रहने पर आदमी जिन्दा रह सकता है यह तो जैसे दो ग्राम जो महिलाएं हीमोग्रोविन हैं दो ग्राम तीन महिला जीवित रहने के लिए तो दो डेड़ ग्राम में भी जीवित रही हैं और कई-कई चार चार पांच पांच ग्राम में भी जीवित नहीं रह पाते तो यह सब के अपने बाडी की अलग-अलग इम्मिनुटी चमता रहती है कि हमारा वाडी कितने पर अड्यस्ट कर लेता है इमोग्लोबिन पर मेग्जियों में यदि चार ग्राम पांच ग्राम में होती है इनको सीसी अपने हार्ट में ओभर्लोड होता है तो सीसी अफ डवलप हो जाता है यदि दिवर्सिबल हुआ तो एगे अब इस डिवर्सिबल में चरा गए तो फिल एगे उनकी वह हो जाती है जिट हो जाती है तो इसलिए दिवर्सिबल स्टेज में हम अभी दो तीन ग्राम की 4-5 महलाओं को अभी इस बाटन दे खरके और 6 ग्राम साज ग्राम ला कर ये उनको उनके सुन्षित कर लिया क तर में जवाब लाग से आई हूँ, माहा नाम दंगा वर्मा है, मारीज को लेकर आई हूँ है, खून की जाज करवाने के लिए, तूसके खून की कमी होगी, तूसके बलेट जादे देगा, और जच्चा बच्चा दोनों सही रहे हैं।